सुबीज नुजिवीडू सीज सुबीज क्रशिविज्या बीटी कपास में गुलाबी रंग के कीडों को कम खर्च और प्रभावी धंग से रोखने की आधुनिक पद्धती पिछले कुछ वर्षों से गुलाबी रंग के कीडे बीटी प्रुटीन बीटी द्वारा कपास के पौधो में हर भाग में पैदा होने वाले कीडे की कीट नाशक के प्रती प्रती रोधक बन चुके हैं अतह बीजी किस्म के गुलाबी रंकी कीडों के प्रती इनकी मारक शक्ती कम हो गई है। इसलिए किसान भाईयों के लिए दूसरे प्रभावकारी कीट नाशकों के प्रयोग की आवशकता है। इन कीट नाशक तबाव का सही समय पर जिड़काव अत्यांत्य आवशक है। गुलाबी रंके कीडों के बारे में जानकारी। गुलाबी रंके कीडों का संक्रमन कपास की खेती में डोडे फटने तक दिखाई नहीं देता। इसलिए समय रहते ही कीट नाशक का छिड़काव करना चाहिए। इसे खंच भी कमाता है। एक एकड में दो से तीन कीट आकरशक जुन लगाने से पहले कीटों द्वारा नुकसान से बचाव करके आवशकत अनुसार दवा का छिड़काव किया जा सकता है। किसान भाईयों को चाहिए कि सावधानी से कीटों की संख्या पर द्रिष्टी रखे और गुलाबी रंके कीटों के निवारन का उपक्रम करते रहे। कीटों की संख्या कम होने पर दवा के छिड़काव की आवशकता नहीं रहती। गुलाबी रंग के पंखो वाले कीडों की आकर्षक जुन्डों की संख्या का आकलन कर नीचे बनाई गई दवा का छिड़काव करें। कीट नाशक का छिड़काव 40 से 130 दिन तक प्रुफेनोकोस 2 मिलिलीटर प्रति लीटर 2 मिलिलीटर प्रति लीटर या जिवडिकाच 0.5 ग्राम या ख्लोरोपैरिफोस 2 मिलिलीटर प्रति लीटर 2 मिलिलीटर प्रति लीटर आई मोमेक्टिन बन्जाइट शुन्य दशमलोकर 5 ग्राम प्रति लीटर या साइपनुसाद 0.03 ml प्रथी लीटर 130 दिन बाद इन में से कोई एक सेब़ मेत्रिन 10 Ic ml प्रथी लीटर या लाम्ड सेलोथ्रिन 5 Ic 1 ml प्रथी लीटर 1 ml प्रथी लीटर कीडों का पूरी तरह खात्मा करने के लिए दो से तीन बार छिड़काव करे यदि कीडे ना हूँ तो दवा का छिड़काव ना करे अधिक दवा से खर्च पड़ता है और पौधी का विकास भी कम होता है उपर बताये गए तरीकों के साथ शीघर कटाई के लिए तयार फसल को फरवरी के बाद सावधानी से देखे फसल पूरी होने के बाद पौधों को निकाल कर जला दे गर्मी की जुदाई से भूमी में उपस्थित लार्वा समाप्थ हो जाता है गर्मी में फिर से कपास की खेती ना करे इन सबसे गुलावी रंग के कीडों पर प्रभावशाली नियंतरन पाया जा सकता है HT कपास, BG3, Graysil, BT किस्म को सरकार की अनुमती नहीं है इसलिए इनकी खेती ना करे सुबीज नोजी वी दोसीट सुबीज करशे विग्यान